हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel Target Teacher Job. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल टारगेट Teacher Job में। दोस्तों, आज हम बीएड प्रथम वर्ष द्वितीय प्रश्न पत्र बचपन एवं विकास पढ़ेंगे। तो चलिए देखते हैं, क्वेश्चन है शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ। आपका पहला क्वेश्चन है जो डीडी यूनिवर्सिटी 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। और इसी तरह का एक क्वेश्चन और है, शिक्षा मनोविज्ञान के संप्रत्यय को स्पष्ट कीजिए। एक अध्याय के लिए, एक अध्यापक के लिए शिक्षा मनोविज्ञान का ज्ञान क्यों आवश्यक है। यहाँ पे अध्याय लिखा है, यहाँ पे अध्यापक होना चाहिए। ये आपका डीडी यूनिवर्सिटी 2018 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। प्रश्न है फिर, शिक्षा मनोविज्ञान से आप क्या समझते हैं, अध्यापक के लिए शैक्षिक मनोविज्ञान के महत्व की विवेचना कीजिए। ये आपके डीडी यूनिवर्सिटी 2006 में पूछा हुआ क्वेश्चन है और सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी में 2016 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। या शिक्षा मनोविज्ञान से क्या अभिप्राय है, शिक्षा मनोविज्ञान के प्रयोगात्मक विधि को स्पष्ट कीजिए। ये भी आपके सिद्धार्थ यूनिवर्सिटी 2018-2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। या शिक्षा मनोविज्ञान से आप क्या समझते हैं, शिक्षा मनोविज्ञान के क्षेत्र की विवेचना कीजिए। ये आपके सारे क्वेश्चन हैं शिक्षा मनोविज्ञान से रिलेटेड। तो चलिए उत्तर देखते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान का अर्थ एवं परिभाषा। शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की अत्यंत महत्वपूर्ण शाखा है। शिक्षा मनोविज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है। दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान की एक शाखा है और ये शिक्षा प्लस मनोविज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना है। शिक्षा का मतलब होता है ज्ञान और मनोविज्ञान का मतलब होता है मानव व्यवहार का वैज्ञानिक तरीके से अध्ययन करना। तो यहाँ पर हम देखेंगे शिक्षा मनोविज्ञान दो शब्दों से मिलकर बना, शिक्षा तथा मनोविज्ञान। इस संयोग से इसका शाब्दिक अर्थ है शिक्षा संबंधित मनोविज्ञान से है, अर्थात शिक्षा मनोविज्ञान मानव व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन तथा शैक्षिक समस्याओं को हल करने में मनोवैज्ञानिक नियमों तथा सिद्धांतों का प्रयोग करता है। यहाँ पे देखिए बहुत ही क्लियर आपको बताया गया है कि शिक्षा का मतलब होता है ज्ञान और मनोविज्ञान का मतलब होता है मानव व्यवहार का वैज्ञानिक अध्ययन तथा शैक्षिक समस्याओं को हल करने में मनोवैज्ञानिक नियमों तथा सिद्धांतों का प्रयोग करना। किसी भी ज्ञान को अर्जन करने के लिए हम किस तरह से, एक शिक्षक किस तरह से कह सकते हैं मनोवैज्ञानिक तरीके से अपने छात्रों को अधिगम कराता है, तो ये होता है शिक्षा मनोविज्ञान। दूसरे शब्दों में कहें तो शिक्षा की समस्याओं को समझ एवं उसका अध्ययन मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों नियमों के प्रयोग की विधा को शिक्षा मनोविज्ञान कहते हैं।
यहाँ पे कहा जा रहा है कि शिक्षा की समस्याओं को समझ एवं अध्ययन, उसको किस तरह से समझाया जाए, किस तरह से अधिगम कराया जाए, किस तरह से अध्ययन कराया जाए, उसके सिद्धांतों एवं नियमों की जो प्रयोग की विधा होती है वो होता है शिक्षा मनोविज्ञान। इसका कहने का सेंस ये है कि शिक्षा मनोविज्ञान में हम नियमों, सिद्धांतों और विधियों का यूज करके अधिगम कार्य करवाते हैं अपने छात्रों से। शिक्षा मनोविज्ञान की परिभाषा विभिन्न मनोवैज्ञानिक तथा शिक्षा शास्त्रियों ने अपने अपने व्यवहार प्रकट किए हैं। नंबर वन है स्किनर। शिक्षा मनोविज्ञान मानवीय व्यवहार का शैक्षिक परिस्थितियों में अध्ययन करता है। स्किनर का कौन सा सिद्धांत है आपको याद है? स्किनर ने कौन सा सिद्धांत दिया था? क्रिया प्रसूत का सिद्धांत। तो इनका कहना है कि शिक्षा मनोविज्ञान मानवीय व्यवहार का शैक्षिक परिस्थितियों में अध्ययन करता है। शैक्षिक परिस्थितियों में शिक्षण कार्य के दौरान जो व्यवहार होते हैं उसका अध्ययन किया जाता है मनोविज्ञान शिक्षा के अंतर्गत। नंबर दो है जे एम स्टेफन। शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षणिक विकास का क्रमिक अध्ययन है। शिक्षा मनोविज्ञान शैक्षणिक विकास, जो हमारा शैक्षणिक कार्य है उसका जो क्रमिक विकास होता है, क्रम स्टेप बाय स्टेप जो हम बच्चों को सिखाते हैं, वो शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत आता है। क्रो एंड क्रो के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान में व्यक्ति जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभवों का वर्णन एवं व्याख्या करता है। यहाँ पर क्रो एंड क्रो का कहना यह है कि शिक्षा मनोविज्ञान में व्यक्ति जन्म से लेकर मृत्यु अवस्था तक, यानी कि वृद्धावस्था तक भी यहाँ पे है, वृद्धावस्था तक यानी कि जन्म से लेकर, कहने का सेंस यह है कि जो सीखने की अवस्था होती है वो जन्म से लेकर मृत्यु तक होती है। तो यहाँ पर ये कह रहे हैं कि जो शिक्षा मनोविज्ञान है वो व्यक्ति में जन्म से लेकर वृद्धावस्था तक सीखने के अनुभवों का वर्णन एवं व्याख्या करता है। नंबर फोर देखते हैं डब्ल्यू बी कॉल्सनिक के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान मनोविज्ञान के अध्ययन से मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों तथा खोजों में प्रयोग करता है। शिक्षा मनोविज्ञान हमारे जो अध्ययन कार्य होते हैं उसमें मनोवैज्ञानिक किस तरह से अपने सिद्धांतों और विचारों का यूज करें उसकी खोज करता है शिक्षा मनोविज्ञान। चलिए इसमें एक क्वेश्चन और जुड़ गया, क्वेश्चन नंबर दो देखते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान को परिभाषित कीजिए तथा शिक्षा मनोविज्ञान के प्रमुख उद्देश्यों का वर्णन कीजिए। ये आपका सिद्धार्थ नगर यूनिवर्सिटी 2014 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो उत्तर देखते हैं, शिक्षा मनोविज्ञान के प्रमुख उद्देश्य। शिक्षा मनोविज्ञान के लगभग वही उद्देश्य हैं जो शिक्षा के हैं। शिक्षा मनोविज्ञान के भी वही उद्देश्य हैं जो शिक्षा के हैं, यानी कि शिक्षा का उद्देश्य क्या है? लोगों में ज्ञान का पाया जाना या ज्ञान का होना शिक्षा का जो उद्देश्य होता है। शिक्षा मनोविज्ञान के लगभग वही उद्देश्य हैं जो शिक्षा के हैं, फिर भी लेखकों ने अपने अपने विचारों के अनुसार विभिन्न प्रकार की शब्दावली का प्रयोग किया है। गैरिसन तथा अन्य के अनुसार शिक्षा मनोविज्ञान का उद्देश्य व्यवहार का ज्ञान, भविष्यवाणी और नियंत्रण। गैरिसन के अनुसार है कि शिक्षा मनोविज्ञान का जो उद्देश्य है वो है व्यवहार का ज्ञान करना, मा, मानव व्यवहार का ज्ञान करना। अपने शिक्षा मनोविज्ञान के द्वारा हम अपने बच्चों के मनोव्यवहार का ज्ञान प्राप्त करते हैं शिक्षण कार्य के दौरान, और भविष्यवाणी और उस पर नियंत्रण करना। शिक्षा मनोविज्ञान के तहत इस एक शिक्षक अपने छात्रों की रुचियों और उनकी जो कमियां होती हैं उसको जान पाता है। नंबर तीसरा देखते हैं, बालकों में वांछनीय व्यवहार के अनुरूप शिक्षा के स्तरों और उद्देश्यों को निश्चित करने में सहायता देता है। बालकों के वांछनीय व्यवहार के अनुरूप बच्चा जिस तरह का है, जिस लेवल का है, उसी के अनुरूप उसे शिक्षा, उसके शिक्षा के स्तर को रखा जाए और उसके जो उद्देश्यों को निश्चित करने में सहायता देता है। शिक्षण कार्य में शिक्षक के जो उद्देश्य निश्चित होते हैं उसको निश्चित करने में शिक्षक की सहायता करता है शिक्षा मनोविज्ञान। नंबर फोर देखते हैं, सामाजिक संबंधों को स्वरूप और महत्व को अधिक अच्छी प्रकार समझने में सहायता देता है। शिक्षा मनोविज्ञान जो सामाजिक संबंध है और उनका स्वरूप क्या है, उनका अपना एक महत्व क्या है, शिक्षा शिक्षा का समाज से, समाज का शिक्षा से और समाज में रहने वाले लोगों का शिक्षा से किस तरह से कैसा संबंध होता है और किस तरह से हम समाज को और शिक्षा को कोरिलेट करके ज्ञान अपने छात्रों को दे सकते हैं। चूँकि आपका जो विद्यालय है वो एक समाज के अंतर्गत ही आता है, तो इस तरह से हम समाज को किस तरह से कोरिलेट करके छात्रों को शिक्षित करें, ये बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है और इसकी, इससे में हमारी जो सहायता करता है वो करता है शिक्षा मनोविज्ञान। नंबर फाइव देखते हैं, शिक्षण की समस्याओं का समाधान करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले तथ्यों और सिद्धांतों का ज्ञान प्रदान करता है। शिक्षण की समस्याओं में जिस तरह की शिक्षण में समस्याएँ आती हैं एक शिक्षक के समक्ष, तो उस तरह की समस्याओं के समाधान करने के लिए भी और अपने किस सिद्धांतों का यूज करें कि और किस तरह के तथ्यों का यूज करें उन समस्याओं को सॉल्व करने के लिए, इस तरह के सारे महत्वपूर्ण सूचनाओं को प्रदान करता है शिक्षा मनोविज्ञान एक शिक्षक को। नंबर सिक्स देखते हैं, शिक्षक को अपने और दूसरों से शिक्षण के परिणामों को जानने में सहायता देना। दोस्तों यहाँ पे शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षक को छात्रों के बारे में मूल्यांकन से लेकर के परिणाम जाने तक में सहायता करता है। नंबर सेवन देखते हैं, शिक्षक को छात्रों के व्यवहार की व्याख्या करने के लिए आवश्यक तथ्य और सिद्धांत प्रदान करता है।
शिक्षा मनोविज्ञान के द्वारा एक शिक्षक अपने छात्रों के व्यवहार की व्याख्या कर सकता है, किस तरह से उसके छात्र हैं, उन्हें किस लेवल में शिक्षा दी जानी चाहिए, उनकी सारी गतिविधियों पे किस तरह से नज़र रखी जानी चाहिए, उनके क्रियाकलाप किस तरह के होने चाहिए, उन्हें किस वे में शिक्षा देनी चाहिए, किस विधि का यूज़ करना चाहिए, किस शिक्षण कौशल का यूज़ करना चाहिए, इन सारे सिद्धांतों को किस तरह से रखना चाहिए, इन सब की बातें बताता शिक्षा मनोविज्ञान एक शिक्षक को। नंबर एट है प्रगतिशील शिक्षण विधियों, निर्देशन कार्यक्रमों, विद्यालय संगठन और प्रशासन के स्वरूपों को निश्चित करने में सहायता देता है। दोस्तों, शिक्षा मनोविज्ञान एक शिक्षक को अपने शिक्षण कार्यों में किस तरह से शिक्षण विधियों का प्रयोग किया जाए, किस तरह से अपने छात्रों को निर्देशित किया जाए, किन किन प्रोग्राम के थ्रू उन्हें शिक्षण कार्य प्रोवाइड कराया जाए और विद्यालय में संगठन किस तरह का प्रशासन होना चाहिए, ये सारा सब कुछ शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत आता है। और किस तरह से शिक्षा मनोविज्ञान की हेल्प लेकर के एक प्रबंधक अपने विद्यालय के का जो संगठन है, जो प्रशासन है, उसको किस तरह से अच्छा बना सकता है, ये सारे ज्ञान शिक्षा मनोविज्ञान के अंतर्गत ही आते हैं। तो दोस्तों, आज का ये वीडियो हमें कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। हमें ये बताइएगा कि हमारा ये जो प्रयास है आपके लिए कितना हेल्पफुल है। और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगती है तो एक लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।